RRB JE की एग्ज़ाम डेट क्या होगी, ये सवाल भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट सेक्शन में मैं देख रहा हूँ अपने वीडियोस के और टेलीग्राम पर देख रहा हूँ, ठीक है ना, कि सर कैलेंडर में तो ऐसा दे दिया है कि भाई जो नोटिफिकेशन है चलिए वो जुलाई से सितंबर के बीच में, ऑल्दो मैं इसको भी देखकर बहुत खुश नहीं हूँ क्योंकि तीन महीने की टाइमलाइन मुझे नहीं, एक वर्थ it timeline नहीं लगती है। तीन महीने पूरा बच्चा पूरे जुलाई सोचता रहेगा कि आ जाएगा आ जाएगा, पूरे पूरा अगस्त सोचता रहेगा, हो सकता है पूरे सितंबर भी सोचना पड़े। तो इसका तो मुझे पहले तो बहुत वो लॉजिक नहीं समझ में आया, लेकिन मैं फिर भी जैसे कि अभी आप देखेंगे एग्जाम डेट का अगर हम एक आइडिया लें, क्योंकि जब तक उन्होंने दी नहीं है तब तक हम आइडिया ही ले सकते हैं। एएलपी का उन्होंने 19 जनवरी को नोटिफिकेशन निकाला और फिर बीच में इलेक्शन पड़ रहे हैं, ठीक है, तो इन्होंने उसके बाद जून से लेकर अगस्त के बीच में बोला है, ठीक है। चलिए मैं मान लेता हूँ, कोई बात नहीं। ऑल्दो अगर हम प्रीवियस ईयर्स में जाएं, जब हम आरआरबी के नोटिफिकेशंस को देखते थे या कोई भी एएलपी का नोटिफिकेशन या कोई भी नोटिफिकेशन आता था, तो उसके अंदर जब भी नोटिफिकेशन आता था तो नोटिफिकेशन से सीबीटी वन का जो एग्जाम होता था, ठीक है ना, वो एक्सपेक्टेडली, ठीक है ना, तीन महीने बाद हो जाता था। अब जैसे इन्होंने बोला है कि जुलाई या अगस्त या सितंबर में हम निकालेंगे, ठीक है ना, तो मैं अगर बीच का नंबर अगस्त भी मानकर चलूं, ठीक है, तो अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तो मेरा मानना यह है कि सीबीटी वन का जो पेपर है वो नवंबर में हो सकता है 2024 के, ठीक है, तो नवंबर के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, राइट है। तो लेकिन ये भी सिर्फ चांस के बेसिस पर ही चल रहा है, ठीक है, और ये तो सही अब आरआरबी ही बताएगा, लेकिन आरआरबी ने तो हद कर दी है, पहले नोटिफिकेशन नहीं निकालता, फिर कैलेंडर भी निकाल रहे हैं तो ऐसा निकाल रहे हैं जिसका कोई मेरे को बिल्ड ही नहीं हो पा रहा हूँ मैं, ठीक है ना, लॉजिक नहीं बहुत समझ पा रहा हूँ। फिर उसके बाद सीबीटी वन की भी एक्सपेक्टेशन डेट, मतलब जैसे एएलपी में तो फिर भी बता दिया कि भाई इस टाइप को, इस तारीख को हम एग्जाम लेंगे या इस मंथ में लेंगे, ऑल्दो उसमें भी जून अगस्त जुलाई ऐसे बोल दिया, तीन महीने का टाइमलाइन दे दिया है, ठीक है ना। आरआरबी में तो जेई में तो वो भी नहीं दिया है, लेकिन चलिए अगर एक एक्सपेक्टेशन बनाया जाए प्रीवियस रिजल्ट्स को लेकर, ऑब्जर्वेशंस को लेकर और अभी की जो है, ठीक है, तो ये भी तीन महीने के गैप में हो जाना चाहिए क्योंकि इस समय इलेक्शन नहीं है, ठीक है ना, तो आप नवंबर तक मानकर चलेंगे पेपर हो जाएगा।